यशिश्वी यस्वाल ने वेस्ट अंडीस के खिलाफ पहले मैच में धमाकेदार डेब्यू किया उन्होंने अपने पहले टेस्ट को यादगार बनाते हुए शानदार सैंचुरी जमाई यस्वाल ने गजब का इंटेंट दिखाते हुए पहली पारी में 171 रन मनाए उनकी इस बारी में 16 चौके और एक छक्का लीखने को मिला अगर इस यूवक ख्लाडी का ऐसा ही प्रिदशन जारी रहा तो तीन भारतिये दिगंद बन्लिबादों का वविश्य खत्रे में पढ़ सकता है चली इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं उन प्लेयर्स की बारी में इस लिस्ट में हमने पहला नाम स्टार बन लिवास केर राओल का रखा है सिलार्वे इंजरी के चलते तीम इंडिया का हिस्सा नहीं है लेकिन ये शिश्वी येस्वाल के डेब्यू की बाद उनका वाफसी का इना मुश्किल लग रहा है क्योंकि येस्वाल की पारी की बाद लोकेश राओल की वाफसी की तरबादे बंद हो गए है मौजूदा समय में केर राओल का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है जिसकी वज़े से चैन करता उन पर भरोसा जता सके उन्होंने पिछले साल टी ट्वेंटी विश कप और एशिय कप में अपनी बैटिंग से काफी निराश किया था जिसकी वज़े से उनके सेलेक्शन पर सवाल खड़े किये जाने लगे थे टीम इंडिया के सलामी बन्यवास मयक अगरवाल तीनों प्रारूप में भारती टीम का हिस्ता नहीं है हाला कि उन्हें टेस्ट के लिए चुन लिया जाता है लेकिन वेस्टेंडी दौरे पर बीसीसियाई द्वारा उन्हें एक बार फिर नजर अंदास किया गया बता दे अगरवाल ने अपना आखरी मुकाबला भारत के लिए पिछले साल शेलंका के खिलास खेला था लेकिन भारत को सलामी बन्यवास के रोप में यशिश्वी जैस्वाल मिल गए ऐसे में मयक अगरवाल को मुश्किली मौका दिया जाएगा टेस्ट किर्किट में टीम इंडिया के रीट कहे जाने वाले जिदेश्वर पुझारा को वेस्ट अंडीज दौरे से बाहर रखा गया है हो सकता है चैनकर्ता इंगलेंड में खेली गई विल्ट टेस्ट चैंपियंशिप फाइनल के पेजशन से नाराज हो फाइनल मुकाबले में पुझारा से काफी उम्मीदे थी कि वें बड़ी पारी खेलेंगे पर पिरबंदन की उम्मीदों पर खरा नहीं उतर सके जिसकी वज़े से उन्हें वेस्ट अंडीज के द्वारे पर नहीं चुना गया वहीं आप टेस्ट किर्फीट में ये शिश्वी जैस्वाल की धमाकेदार एंट्री हो चुकी है जिसके बाद पुझारा का फ्लेंग 11 में जगे पनना मुश्किल नजर आ रहा है पुझारा पविश्य में बेंच गर्म करते हुए नजर आ सकते हैं फ्रेंड्स आपको वीडियो कहते लगी कॉमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना पूलें